अपरा एकादशी 2024 ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को अपरा या अचला एकादशी के नाम से जाना जाता है। आइए जानते हैं सही तिथि, शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और महत्व के बारे में। अपरा एकादशी 2024 एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित है। माना जाता है इस दिन भगवान विष्णु का व्रत करने से और उनकी पूजा करने से सभी पापों का नाश हो जाता है और मोक्ष की प्राप्ति होती है। ज्येष्ठ का महीना 24 मई 2024 से शुरू हो गया है। ज्येष्ठ माह के कृष्ण पक्ष की अपरा एकादशी और शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी दोनों ही बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। ज्येष्ठ माह में गर्मी चरम पर होती है और एकादशी में 24 घंटे व्रत किया जाता है, जो बहुत कठिन होता है। आइए जानते हैं इस साल अपरा एकादशी 2024 की डेट, पूजा मुहूर्त और क्यों किया जाता है ये व्रत। अपरा एकादशी 2024 तिथि ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की अपरा एकादशी तिथि 2 जून 2024 रविवार को सुबह पाँच बजकर चार मिनट पर शुरू होगी और अगले दिन 3 जून 2024 सोमवार को प्रातः दो बजकर पैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। इस साल अपरा एकादशी 2 और 3 जून दोनों दिन है। कब है अपरा एकादशी व्रत? 2 या 3 जून। एक, जब पंचांग में एकादशी लगातार दो दिन सूचीबद्ध हो तब पहले दिन को ही प्राथमिकता दी जाती है, इसलिए गृहस्थ जीवन वालों को पहले दिन एकादशी व्रत करना चाहिए। दो, दूसरे दिन वाली एकादशी को दूजी एकादशी कहते हैं। सन्यासियों और मोक्ष प्राप्ति के इच्छुक श्रद्धालुओं को दूजी एकादशी के दिन व्रत करना चाहिए। 3 जून 2024 को वैष्णव संप्रदाय के लोग एकादशी का व्रत करेंगे। अपरा एकादशी 2024 मुहूर्त विष्णु पूजा मुहूर्त सुबह सात बजकर सात मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर उन्नीस मिनट तक है। अपरा एकादशी 2024 व्रत पारण समय अपरा एकादशी का व्रत पारण 3 जून को सुबह जीरो सात छठ बजकर पाँच मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर दस मिनट के बीच किया जाएगा। वहीं वैष्णव एकादशी का व्रत पारण 4 जून को सुबह पाँच बजकर तेईस मिनट से सुबह आठ बजकर दस मिनट के बीच किया जाएगा। एकादशी पूजा सामग्री लिस्ट चौकी, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की प्रतिमा, पीला कपड्ढा, दीपक, आम के पत्ते, कुमकुम, फल, फूल, मिठाई, अक्षत, पंचमेवा, धूप आदि पूजन सामग्री में शामिल करें। अपरा एकादशी व्रत की पूजा विधि। अपरा एकादशी तिथि के दिन सुबह स्नान कर व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु और भगवान आठ बजकर दस मिनट के बीच किया जाएगा। एकादशी पूजा सामग्री लिस्ट चौकी, भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की प्रतिमा, पीला कपड्ढा, दीपक, आम के पत्ते, कुमकुम, फल, फूल, मिठाई, अक्षत, पंचमेवा, धूप आदि पूजन सामग्री में शामिल करें। अपरा एकादशी व्रत की पूजा विधि। अपरा एकादशी तिथि के दिन सुबह स्नान कर व्रत का संकल्प लें। भगवान विष्णु और भगवान कृष्ण की मूर्ति, प्रतिमा या फोटो स्थापित करें।
अपरा एकादशी पूजा के समय श्री कृष्ण के भजन, विष्णु सहस्रनाम का पाठ और पीले फूल अर्पित करें। अपरा एकादशी तिथि को प्रसाद, तुलसी जल, फल, नारियल, पंचामृत और दीप धूप अर्पित करें। भगवान को तिल अर्पित करने के साथ तिल का दान करें। एकादशी की शाम तुलसी के पौधे के सामने दीपक जलाएं। अपरा एकादशी व्रत का महत्व। अपार शब्द का अर्थ होता है असीमित, यानी कि अपरा एकादशी का व्रत करने वालों को असीमित सुख और धन की प्राप्ति होती है। इसी कारण इसे अपरा एकादशी कहा जाता है। इतना ही नहीं, अपरा एकादशी को असीमित लाभ देने वाली एकादशी भी कहा जाता है। अपरा एकादशी समस्त पापों से मुक्ति दिलाने वाली एकादशियों में से एक मानी जाती है। ऐसी मान्यता है कि इस व्रत को करने से पापों का अंत होता है। इतना ही नहीं, व्यक्ति को कई तरह के रोग, दोष और आर्थिक समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है और अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। पांडवों ने श्री कृष्ण के मार्गदर्शन में इस व्रत को करके महाभारत युद्ध में विजय प्राप्त की थी।